Joy is not a rare happening.
खुशी कोई कभी कभार होने वाली चीज नहीं है, ये कोई उपलब्धि या सिद्धि नहीं है।
Be the natural ambience of your life.
इसे तो आपके जीवन का स्वाभाविक माहौल होना चाहिए।
When you remain joyful, your whole life is a celebration.
अगर आप खुश रहते हैं तो आपका पूरा जीवन एक उत्सव बन जाता है।
Do not save your joy.
अपनी खुशी को बचा कर न रखें। आपको कब्र में जाकर हंसी से लोटपोट होने का मौका नहीं मिलेगा।
You are not in laughter.
वो सारे लोग जिन्होंने उम्र भर अपनी खुशी को बचा कर रखा, मैं कब्रिस्तान में उन्हें देखने गया था।
All joy through their lives. I went to the cemetery to check on them, never heard laughter out there.
यकीन कीजिए, वहां मुझे हंसने की कोई आवाज सुनाई नहीं दी।
When you wake up in the morning, the first thing you should do is smile.
जब आप सुबह उठते हैं तो सबसे पहले आपको मुस्कराना चाहिए।
Since you went to bed last night, million people died, but you are alive and awake.
रात को जब आप सोने गए थे तब से अब तक दुनिया में करीब दस लाख लोग मर गए, लेकिन आप जिंदा हैं और जाग भी गए हैं, इसलिए मुस्कुराइए।
Smile and look around.
फिर अपने आसपास देखिए। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपने किसी करीबी व्यक्ति को आज खो दिया।
For so many people, someone dear to them is no more today. Everyone who is dear to you is alive today.
आपके सभी करीबी लोग आज जिंदा हैं। वाह, आज कितना बढ़िया दिन है।
Wow, it's a great day, isn't it? Today morning, did you see that the sun came up wonderfully well, the flowers blossomed,
क्या आज सुबह आपने देखा कि सूरज बिल्कुल बढ़िया तरीके से उगा, फूल खिले, आसमान से तारे नीचे नहीं गिरे और सभी चीजें व्यवस्थित ढंग से काम कर रही हैं।
very well, everything is in order. The whole cosmos is happening wonderfully well today, but just one nasty thought whirling through your head and it's a bad day.
सारा ब्रह्मांड आज सही तरह से चल रहा है। लेकिन एक बुरा विचार आपके दिमाग में कुल बुला रहा है और आज का दिन आपके लिए एक बुरा दिन है।
Suffering is happening essentially because most human beings
दुख का अनुभव इसलिए हो रहा है क्योंकि ज्यादातर इंसान जीवन के असली स्वरूप को भूल चुके हैं।
as to what this life is about. Their psychological reality has become far larger process.
उनकी मनोवैज्ञानिक हकीकत अस्तित्व के सच से कहीं ज्यादा बड़ी हो गई है। आपने यहां मौजूद इस अद्भुत सृष्टि के आगे अपनी छोटी सी रचना को कहीं ज्यादा बड़ा बना दिया है।
Made this petty creation larger than this magnificent creation is.
आप जिसे अपना जीवन कहते हैं वो इस ब्रह्मांड में सिर्फ एक बारीक से कण जैसी एक बहुत छोटी सी घटना है।
What you call as my life is happening and it is a minute universe. From that, great.
उस लिहाज से क्या आप बढ़िया नहीं हैं?
Just five minutes every day,
हर रोज बस पांच मिनट लगाइए, चीजों को उनके सही स्वरूप में देखिए।
a smile will spread on your face.
निश्चित रूप से आपके चेहरे पर एक मुस्कान खिल जाएगी। आधुनिक विज्ञान ये सिद्ध कर रहा है कि सारा अस्तित्व सिर्फ एक स्पंदन है। जहां कहीं भी स्पंदन होगा वहां ध्वनि होगी, इसलिए सारा अस्तित्व ध्वनि है।